तो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने Fitter Mechanical education YouTube channel पर। तो जैसा कि मैंने कहा था कि भाई चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, कोई भी टेक्निकल जॉब का अपडेट किसी भी डिपार्टमेंट की तरफ से जारी होता है भाई आईटीआई डिप्लोमा स्टूडेंट के लिए, तो उसकी फुल इन्फॉर्मेशन मैं अपने भाइयों तक सबसे पहले पहुंचा पाऊं। तो friends finally bank note press Dewas Madhya Pradesh की तरफ से एक रिक्रूटमेंट निकल के आ रहा है। अब ये जो कंपनी है ये security printing minting corporation of India limited की एक यूनिट है जो फुल्ली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंतर्गत आती है, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं इसमें काफ़ी अच्छी नंबर ऑफ पोस्टों पर रिक्रूटमेंट निकल के आ रहा है, तो हम आज इन पोस्टों को डिस्कस करेंगे, ठीक है। एडवर्टाइजमेंट नंबर की बात करूं तो B N P H R recruitment zero three two thousand twenty two, ठीक है। अब इसमें अगर मैं बात करूं भाई नंबर ऑफ पोस्ट की, ठीक है, किन किन पोस्टों पर इसमें रिक्रूटमेंट निकल के आया है, तो बात करूं भाई junior technician ink factory, junior technician printing, junior technician electrical IT, ठीक है। नंबर ऑफ पोस्ट की बात करूं तो 60 नंबर ऑफ पोस्ट जो है इंक फैक्ट्री जूनियर टेक्नीशियन की है, 19 नंबर ऑफ पोस्ट इसमें जूनियर टेक्नीशियन प्रिंटिंग की है और 2 पोस्ट इसमें इलेक्ट्रिकल आईटी की है, ठीक है। लेवल 1 की इसमें आपकी सैलरी रहने वाली है, जो कि काफ़ी अच्छा इसमें आपका पे स्केल रहने वाला है, प्लस आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के तरफ से अदर अलाउंसेस जो है इसमें दिए जाएंगे, ठीक है, यदि आपका इसमें सिलेक्शन होता है तो, ठीक है। अब आगे अगर मैं बात करूं तो अपर एज लिमिट इसमें 25 ईयर आपकी जो है अपर एज लिमिट रखी गई है, जो क्लोजिंग डेट से आपकी अपर एज लिमिट काउंट की जाएगी। अब आगे अगर मैं बात करूं तो इम्पोर्टेंट डेट्स के बारे में मैं बात करता हूं, तो भाई इसका जो अप्लाई ऑनलाइन का फॉर्म है वो 26 फरवरी 2022 से 28 मार्च 2022 तक आप इसमें जो है फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। अब आगे अगर मैं बात करूं तो इसकी रिसिप्ट आप 28 मार्च 2022 तक रात में 12 बजे तक आप जो है इसकी रिसिप्ट डाउनलोड कर सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म की। अब इसमें जो है tentative date of online examination, तो आपका जो एग्जामिनेशन की डेट है वो अप्रैल या मई 2022 में टेंटेटिव एग्जाम डेट है, एक्सपेक्टेड एग्जाम डेट है, हो सकता है, ठीक है, अप्रैल और मई के बीच में, ठीक है। अब आगे अगर इसमें बात करूं तो भाई क्वालिफिकेशन इसमें क्लियरली दिया नहीं है, लेकिन मैं आपको बता देता हूं कि इसमें जो जूनियर टेक्नीशियन इंक फैक्ट्री के लिए क्वालिफिकेशन है वो क्या है। तो इसमें जो है आपके पास फुल आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए, die stop technology, pen technology, surface coating, ठीक है, प्रिंटिंग लिंक टेक्नोलॉजी और उसके बाद प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी, और इन सबसे जो है आपके पास आईटीआई कंप्लीट होना चाहिए। और इसमें आपके पास जो है 1 ईयर का apprenticeship, NAC national apprenticeship certificate होना चाहिए, ठीक है। आपके पास अगर एनएसी नहीं है तो आप इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो एनएसी जिनके पास होगा वही स्टूडेंट जो है इस रिक्रूटमेंट में अप्लाई कर सकते हैं। इसलिए मैंने कहा था भाई कि अप्रेंटिसशिप जो है आप कंप्लीट कर लेना, क्योंकि एनएसी हर जगह जो है हर रिक्रूटमेंट में आपसे मांगा जाता है। मैक्सिमम जो जॉब आप निकल के आएंगी भाई आईटीआई स्टूडेंट के लिए, उसमें जो है अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट आपसे मांगेगा, ठीक है। अब आगे अगर मैं बात करूं भाई जूनियर टेक्नीशियन प्रिंटिंग के लिए, तो इसमें भी जो है आपके पास आईटीआई होना चाहिए, जिसमें आपके पास भाई machine minder, letter press, machine minder, offset printing, plate making, electroplating, full ITI course in plate maker, ठीक है, cum impositor, hand composing along with, इसमें जो है इन सब ट्रेड से जो है आपके पास आईटीआई होना चाहिए और वन ईयर का आपके पास एनएसी नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। अभी इसका फुल नोटिस नहीं आया है, लेकिन जो पुराने रिक्रूटमेंट के अकॉर्डिंग जो मैं क्वालिफिकेशन बता रहा हूँ वही वो यही है, ठीक है, कि रिलेवेंट ट्रेड में आपके पास आईटीआई पास आउट होना चाहिए और आपके पास एनएसी होना चाहिए। और नॉर्मल इलेक्ट्रिकल टेक्नीशियन जो है, जूनियर टेक्नीशियन, इसमें आपके पास जो इलेक्ट्रीशियन से आपके पास आईटीआई होना चाहिए, इलेक्ट्रिकल से electronics along with one year national apprenticeship certificate. तो आपके पास इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स से जो है आपके पास आईटीआई होना चाहिए, तो आप जो है इसमें अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने आपको क्लियर कर दी है, मैंने आपको क्वालिफिकेशन भी बता दिया गया है। वैसे तो इसमें नहीं दिया था, लेकिन जो पुराना रिक्रूटमेंट के अकॉर्डिंग मैंने आपको इसमें क्वालिफिकेशन बता दिया है कि कौन-कौन से स्टूडेंट जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। एनएसी वैलिड होगा, एनएसी मैंडेटरी है। तो अभी शॉर्ट नोटिस आया है, फुल नोटिस का वेट करिए, उसके बाद देन सारा कुछ क्लियर हो जाएगा कि आपको किस तरह से फॉर्म फिल करना है, ठीक है। क्या इसमें आपका जो है उसमें हो सकता है अभी आपकी एग्ज़ाम डेट को भी मेंशन कर दिया जाए, तो सारा कुछ जो है जब ऑफिशियल पूरा फॉर्म निकल के आएगा इसका, देन उसके बाद क्लियर हो जाएगा। और अप्लाई ऑनलाइन की जो है वीडियो भी मैं आपको बनाने की कोशिश करूंगा। बाकी अगर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, ताकि और भी जो ऑफिशियल अपडेट आती हैं आईटीआई से जॉब को लेकर, डिप्लोमा से जॉब को लेकर या टेंथ बेस पर, तो उसकी इन्फॉर्मेशन मैं आप तक पहुंचा पाऊँ। तो मिलते हैं फ्रेंड्स, यही अपडेट देना था। जय हिंद, take care and bye bye.